लास्ट वीडियो में मुझे काफी लोगों ने पूछा कि long paragraph कैसे याद करें। long paragraph याद करना हिस्ट्री के पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है और चाहे आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, चाहे एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, कहीं भी आपको कंटेंट याद करना, नंबर ऑफ लाइंस को याद करना हमेशा चैलेंजिंग होता है। Exam is a memory test, ये हमेशा ही हमको पता है कि जो याद कर पाएगा वो नंबर ला पाएगा। इसके लिए आज मैं आपको थ्री हैक्स दे रहा हूं, बिल्कुल व्यवहारिक हैक्स है। बिल्कुल नंबर वन, जब भी कोई चीज आपको ऐसे लगे कि ये याद करना मुश्किल है तो कोशिश करें कि ऐसे समय को चुने जब आपका माइंड बिल्कुल शांत हो, और वो जनरली टाइम होता है आपका मॉर्निंग आवर्स का। अगर आप रात को कोई चीज पढ़ के सोए हैं और आपको लग रहा है कि दिमाग बिल्कुल फंस गया है, तो सुबह जल्दी उठिए, मे बी फाइव और फोर थर्टी, और उस टाइम पे जो चीजें आपको लग रहा है कि मुश्किल है याद करने की, उनको उस टाइम पे याद करने की आप ट्राई करेंगे तो रिजल्ट्स टेन टाइम्स बेटर होंगे। नंबर टू, जब भी long paragraphs होते हैं या नंबर ऑफ पैराग्राफ्स होते हैं तो चंकिंग मेथड अप्लाई करिए। चंकिंग मेथड का मतलब होता है कि उस चीज को छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट लें और उनको याद करें। अगर मान लो सपोज आपने पहले तीन लाइन याद कर ली तो उनको आप बार-बार याद कर लीजिए। रिपीटिशन का कोई अल्टरनेटिव नहीं है, रिपीटिशन से आप हमेशा याद करते, तो उसको पहले आप चंक डाउन मेथड से उसको छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट के उसको याद कर लीजिए, बार-बार याद कर लीजिए। जब तीन याद हो जाए तो नेक्स्ट तीन पे चलिए, फिर तीन याद हो जाए नेक्स्ट तीन पे चलिए। इसी तरह एक पैराग्राफ याद हो जाए तो थोड़ा पीछे हटिए और फिर याद करिए कि क्या मुझे याद हो गया, फिर सेकंड पे जाइए, फिर उसको उसी चंक मेथड से आप याद करिए और फिर वो आगे आप ऐसे बढ़ जाएंगे। तीसरा हैक मैं आपको देता हूं एक एग्जाम्पल के साथ में। ये एक छोटा सा मैंने लाइन लिया है, ये मैंने इजी, इसलिए इजी लिया है कि आप ताकि इजीली समझ सके, क्योंकि आइडिया ये नहीं है कि बड़ा सा कुछ लो और उसमें उसको, उसको ट्राई करो। छोटा सा एक पैराग्राफ लेते हैं और उसमें हम क्या मेथड लगाते हैं, आइए कोशिश करते हैं। देखिए ये तीन चार लाइन है पॉल्यूशन के ऊपर, ये मान लीजिए ऐसे है, pollution is the big problem in India. There are three types of pollutions, they are mainly air, water and noise pollutions. तो अब इसको मुझे अगर याद करना है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि इन सभी में से एक एक शब्द निकालिए। जैसे pollution is a big problem, तो बिग प्रॉब्लम इन इंडिया, तो कोई ऐसा पिक्चर बनाइए जिसमें आपको बिग प्रॉब्लम, कोई, कोई ऐसा पर्सन नजर आए जो बहुत दिक्कत में हो, राइट। दूसरा, there are three types of pollutions, तो फिर आप तीन से कुछ जोड़िए, और they are mainly air, water and noise pollution. जैसे मैं अब एक इमेजिनेशन बन, बनाता हूं आपके सामने। सपोज एक पॉल्यूशन है कहीं पर, एक कचरे का ढेर है और वहां पर मान लीजिए तीन बंदर बैठे हैं, और वो तीन बंदर क्या क्या कर रहे हैं कि एक को स्मेल आ रहा है गंदगी का, ठीक है, तो उसमें एयर पॉल्यूशन हो गया। दूसरा वाटर से आंखें धो रहा है अपना, और तीसरा कान बंद कर रहा है कि बहुत आवाज आ रही है। तो आपने एक जगह को देख लिया, तो उससे आप रिलेट कर दीजिए कि pollution is the big problem in India, या इंडिया का कोई कोई वहां पे मैप देख लीजिए बंदर के सामने, और उस मैप के सामने ये तीनों बंदर क्या कर रहे हैं, तीन है तो आपसे आप तीन जोड़ लेंगे, there are three types of pollution, और वो कौन कौन से हैं। सबसे पहले वो एक स्मेल कर रहा है बंदर, गंदगी को स्मेल कर रहा है, तो that is air pollution. दूसरा वाटर से आंखें धो रहा है, ठीक है, वो गांधी के तीन बंदर है ना, आंखें धो रहा है, तो वो वाटर पॉल्यूशन हो गया। और तीसरे ने आंखें ये कान बंद किए हुए हैं कि बहुत बहुत साउंड आ रहा है। तो इस तरह से कोई एक कोई एक ऐसा नहीं है कि एक ही तरह से ये चीजें होती है, आप अपनी क्रिएटिविटी से, इमेजिनेशन से इनको बना सकते हैं। इसी तरह एक एक्स्ट्रा हैक मैं आपको देता हूं। कई बार हम इसमें जर्नी मेथड यूज करते हैं। जैसे हमने देखा pollution is a big problem in India, तो सपोज कोई पर्सन है, उसको किसी जगह पे आप विजुअलाइज करें और वो मान लो सबको बता रहा है pollution is a big problem, awareness कर रहा है। फिर आगे जाके कोई और ऐसा हैक बना लीजिए, वहां पे आप there are three types of pollution, तो वो वो तीन से, से जोड़ दीजिए कि वहां पे कोई तीन पर्सन पर्सन खड़े हैं या तीन बंदर खड़े हैं, और फिर उन उन तीनों बंदर के ऊपर आप उनको तीनों को जोड़ दीजिए। एक को, को नाक से स्मेल आ रहा है गंदा, that is the air pollution, एक आंख साफ कर रहा है तो दैट इज द वो वाटर पॉल्यूशन, और तीसरा कान बंद कर रहा है, नॉइज पॉल्यूशन। आप इसको ऐसे समझिए कि ये याद करने के तरीके हैं। आप अपने ऑन क्रिएटिविटी जैसे आपको लगे वो सबसे बेहतर तरीका है। लेकिन ये आप जब प्रैक्टिस करेंगे तो ये आपको हेल्प करेंगे चीजों को को सॉल्व करने में। तो आप इसको जब सुबह रिपीट करते हैं वो भी एक तरीका है। दूसरा, आप उसको उसको आप चंकिंग करते हैं, उसको छोटे छोटे टुकड़ों में करते हैं। और तीसरा, आप उसके साथ में कोई पर्सनल मीनिंग सिस्टम जोड़ लेते हैं। और जर्नी मेथड, वो चौथा है कि मैंने आपको दिया, which is all possible. And सबसे इंपॉर्टेंट ये है दोस्तों, Use your worry time into study time. इससे इंपॉर्टेंट कुछ नहीं है। अगर आप केवल ये सोचेंगे अरे इतना सिलेबस, सिलेबस बचा, क्या होगा क्या होगा, तो फिर आप अपने लिए प्रॉब्लम इनवाइट कर रहे हैं। Use your worry time into the study time and you will find the excellent result for you.